गाइस, इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले कि कैसे आप लोग अपने लैपटॉप में php के प्रोजेक्ट्स को आप लोग कैसे रन करेंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, php के प्रोजेक्ट्स को रन करने के लिए सबसे पहले आपके पास उसका source code होना ज़रूरी है। गाइस, अगर आपके पास उसका source code नहीं है तो उसके लिए आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है जिस भी टॉपिक से रिलेटेड आपको source code चाहिए। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे मुझे यहाँ पे ई कॉमर्स का source code download करना है तो इसके लिए हम यहाँ पे सर्च करेंगे e commerce project using P H P with source code. तो जैसे हम लोग यहाँ पे इतना सर्च करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारी वेबसाइट्स ओपन हो जाएंगी। तो आपको यहाँ से किसी भी एक वेबसाइट को ओपन कर लेना है। जैसे आप लोग यहाँ पे उस वेबसाइट को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे उस वेबसाइट पर नीचे जाना है और नीचे जाने के बाद आपको डाउनलोड का ऑप्शन सर्च कर लेना है। जैसे हम यहाँ पे इस वेबसाइट पर नीचे जाते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है download e commerce site in P H P with source code. तो जैसे हम यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद हमको यहाँ पे एक नया पेज ओपन हो जाता है। इसके बाद हम यहाँ पे I am not a robot के ऊपर क्लिक करते हैं और उसके बाद यहाँ पे हम जो यहाँ पे क्रॉस वॉक है इसके यहाँ पे वेरीफाई करके इसको नेक्स्ट कर देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे इसको ट्रैफिक लाइट भी कर देते हैं वेरीफाई। तो जैसे हम यहाँ पे इतना करते हैं उसके बाद जो आपका source code है आपको यहाँ से उसको डाउनलोड कर लेना है। आप यहाँ से किसी भी वेबसाइट से बिल्कुल सेम प्रोसेस होता है, आप source code download कर सकते हैं। जैसे आप लोग यहाँ पे source code को डाउनलोड कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप की जिप फाइल देखने को मिल जाएगी। इससे पहले आपके लैपटॉप में Xampp Server होना ज़रूरी है। अगर आपके लैपटॉप में Xampp Server इंस्टॉल नहीं है तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से देख के आप उसको बहुत ईजी तरीके से डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल कर लेंगे। तो क्या जैसे आप लोग उस सर्वर को इंस्टॉल कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है जैम। तो जैसे आप लोग यहाँ पे सर्च करेंगे जैम कंट्रोल पैनल, आपको यहाँ पे इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले आपको अपाचे को स्टार्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ से mysql को स्टार्ट कर लेना है। आपको यहाँ पे इन दोनों को स्टार्ट कर लेना है। स्टार्ट करने के बाद आपको यहाँ पे इसको मिनिमाइज़ कर देना है। मिनिमाइज़ करने के बाद आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है लोकल होस्ट। तो जैसे आप लोग यहाँ पे सर्च करेंगे लोकल होस्ट, उसके बाद यहाँ पे जो जैम का डैशबोर्ड है वो ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे P H P my admin के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लोग यहाँ पे P H P my admin के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको मिनिमाइज़ कर देना है। मिनिमाइज़ करने के बाद जो आपने source code download किया था सबसे पहले आपको यहाँ पे इसको एक्सट्रैक्ट फाइल्स के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे इस फोल्डर को ओपन कर लेना है। तो वह जैसे आप लोग यहाँ पे इस फोल्डर को ओपन करेंगे उसके बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे इसमें जो सर्च करना होता है वो आपको database को सर्च करना होता है। तो आपको यहाँ से database को सर्च करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक फोल्डर बना हुआ है database फाइल। जैसे हम लोग यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे डॉट एस क्यू एल फाइल मिल जाएगी। तो आपको यहाँ पे इसको कॉपी करके आपको यहाँ पे डेस्कटॉप पे आके इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे टेक्स्ट फाइल मिल जाएगी। आप इस टेक्स्ट फाइल को भी ओपन कर सकते हैं।
उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें मेंशन है कि जो आपका database का नाम है वो आपका ई कॉमर्स ऐप रहेगा। तो आपको सबसे पहले चीज़ यही होती है कि आपको database फाइंड आउट करना है वो एसक्यूएल फाइल को। उसके बाद आपको यहाँ पे database का क्या नाम रखना है आपको यहाँ पे सर्च करना होता है। आपको यहाँ पे वो एक टेक्स्ट फाइल मिल जाती है। अगर आपको टेक्स्ट फाइल ना मिले तो आपको सिंपल सा जो यहाँ पे एसक्यूएल फाइल का जो नाम है आपको वही database का नाम रख लेना है। तो हम यहाँ पे इसको मिनिमाइज़ करते हैं और इसके बाद हम यहाँ पे अपने आ जाते हैं php में एडमिन में। उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करते हैं न्यू के ऊपर। इसके बाद हम database का नाम लिख देते हैं यहाँ पे जो था ई कॉमर्स ऐप। इसके बाद आपको क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना। जैसे आप लोग यहाँ पे इतना करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे database क्रिएट हो चुका है। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको चूज़ फाइल्स के ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ से उस database को सिलेक्ट कर लेना है एसक्यूएल फाइल को। तो हम यहाँ से एसक्यूएल फाइल को सिलेक्ट कर लेते हैं ओपन के ऊपर क्लिक करके। उसके बाद आपको नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पे गो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लोग यहाँ पे गो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ सेकंड तक वेट करना है जब तक आपका ये पूरा प्रॉपर तरीके से यहाँ पे इंपोर्ट ना हो जाए। तो हम लोग यहाँ पे वेट कर लेते हैं। जब इंपोर्ट हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पे एक सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा। तो गाइस हम लोग यहाँ पे वेट करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे सक्सेसफुली इंपोर्ट हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको मिनिमाइज़ कर देना है। मिनिमाइज़ करने के बाद आपको यहाँ पे इसी फोल्डर को एक बार फिर से आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे इसको कॉपी कर लेना है। यहाँ से इस फोल्डर को हम लोग कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद आपको अपने दिस पीसी में जाना है। उसके बाद आपको विंडोज़ सी में जाना है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे आप लोग Xampp इंस्टॉल कर लेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक Xampp का फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे इसको ओपन करना है। इसके बाद आपको यहाँ से एस टी डॉक्स को ओपन करना है और आपने जो फोल्डर कॉपी किया था आपको यहाँ पे इसको आके पेस्ट कर देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका पेस्ट हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको रीनेम करना है और आपको यहाँ पे इसका जो फोल्डर का नाम है उसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको इसको मिनिमाइज़ कर देना है। इसके बाद आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे न्यू टैब ओपन करना है और आपको यहाँ पे लिख देना है लोकल होस्ट। और इसके बाद आपको यहाँ पे फॉरवर्ड का स्लैश लगाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने फोल्डर का नाम लिख देना है और उसके बाद आपको इंटर प्रेस कर देना है। जैसे आप लोग इतना करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हम लोग का source code है वो प्रॉपर तरीके से रन हो चुका है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से आप लोग किसी भी source code को रन कर सकते हैं php के बहुत ईजी तरीके से। यही जितने मैंने आपको स्टेप बताए सारे source code में आपको यही नहीं स्टेप को फॉलो करना है। और इसके बाद मान लीजिए हमें इसका एडमिन पैनल ओपन करना है तो हम यहाँ पे लिख देते हैं एडमिन। इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश लगा के यहाँ पे लिखते हैं index dot H T M L. ऐसे ही आपको यहाँ पे इन सारी जितनी भी फाइल्स होती है आप उनको बहुत ही तरीके से ओपन कर सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे इंडेक्स डॉट आपको लिखना है php. और जैसे आप लिखेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आप ये ओपन हो चुका है। तो इसी तरह से आप लोग किसी भी source code का बहुत ईजी तरीके से रन कर सकते हैं, चाहे कोई भी php का हो। आपको बस उस source code कहीं से भी आपको अगर आपको मिलता है तो आपको उसको download कर लेना है। उसके बाद आपको इन्हीं स्टेप को फॉलो करके उसको आपको रन कर लेना है। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.